बहरगढ़ निवासी विजय पिता नीड़ू मते उम्र 32 वर्ष और मनीष पिता नीड़ू मते उम्र 24 वर्ष दोनों भाइयों पर 21 अक्टूबर को रात 8 बजे ग्राम के ही चार लोगों के द्वारा धारदार हथियार से हमला किया गया, जिसमें दोनों भाई गंभीर रूप से घायल हो गए, जिन्हें प्राथमिक उपचार के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र खैरलांजी लाया गया। दोनों की हालत बहुत गंभीर होने की वजह से उन्हें बालाघाट रेफर कर दिया गया और बालाघाट हॉस्पिटल से दत्ता मेघे हॉस्पिटल वर्धा रेफर किया गया था, जहां दोनों भाइयों का इलाज किया गया। इलाज के दौरान 23 अक्टूबर को दोनों भाइयों में से एक भाई विजय की मौत हो गई। देर रात में मृतक की लाश ग्राम भौरगढ़ लाई गई तो परिवार और ग्रामीणों में भारी आक्रोश देखा गया। उसी के चलते परिवारजनों और ग्रामीणों द्वारा मृतक की लाश को मेन रोड पर रखकर चक्का जाम किया गया। इसकी जानकारी प्रशासन को मिलते ही पुलिस प्रशासन तत्काल मौके पर पहुंचा और परिवार वालों को आश्वस्त कराते हुए कहा कि आरोपियों को जल्द गिरफ्तार किया जाएगा, पूरा अमला उन्हें तलाशने में लगा हुआ है। वहीं परिवार और ग्रामीणों ने मांग रखी है कि आरोपी अगर फरार है तो उनके परिवार वालों को पुलिस गिरफ्त में लाया जाए, तभी ये चक्का जाम हटाया जाएगा। पुलिस प्रशासन ने आश्वस्त किया कि उनके बाद मृतक के परिवार वालों के द्वारा लाश अपने घर ले जाई गई और जाम हटाया गया। पुलिस प्रशासन पर ये सवाल उठता है कि घटना 21 अक्टूबर की है, तीन दिन पूरे होने के बावजूद प्रशासन ने आरोपियों को आखिर गिरफ्तार क्यों नहीं किया।